Hi guys, welcome back to this channel. आज की हमारी रेसिपी है पनीर chilli, यानी कि chillipaneer. ये एक फ़ेमस chinese डिश है। आ, इसकी बनाने की बहुत इजी रेसिपी मैं आपके लिए लेके आऊँ। प्लीज़ आप इसे पूरा देखिए और आप अपने घर पे भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope कि आपको पसंद आएगा। चलिए इसकी रेसिपी को अब देखते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए चॉप्ड टोमेटोज़, चॉप्ड कैरेट्स यानी कि गाजर, फिर डाइज्ड ऑनियन यानी प्याज, फिर हमें चाहिए डाइज्ड शिमला मिर्च, फिर black pepper powder, table salt, sugar and chopped garlic, red chilli paste, cornflour for slurry and coating, then soya sauce, Schezwan sauce and last tomato ketchup. And last and but not the least paneer चाहिए। paneer हमने क्यूब्स में काट लिया है, यही तो हीरो ऑफ द डिश है। सबसे पहले paneer को हम क्यूब्स में काटेंगे और उसे एक प्लेट में लेके उसमें हम मिलाएंगे थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर इसे कोटिंग कर, के लिए चाहिए होगा ताकि paneer के ऊपर एक अच्छा सा क्रिस्पी कोट बन जाए। फिर इसके बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और फिर इन दोनों चीज़ को अच्छे से हम paneer के साथ मिला लेंगे ताकि इसकी कोटिंग अच्छे से paneer के ऊपर चढ़ जाए। बट इसे आप ध्यान रखिए, इसे हल्के हाथ से ही मिलाइए, नहीं तो ये paneer हमारे टूट सकते हैं। अब इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा नमक, just to give it taste, और फिर इसे अच्छे से मिला लेंगे। फिर इसके बाद हम एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में डालेंगे रिफाइन ऑयल। रिफाइन ऑयल इसलिए डाल रहे हैं ताकि हम इसमें अपने paneer को फ्राई कर सकें। रिफाइन ऑयल डालने के बाद हमें इसे तेल को गर्म करना पड़ेगा और जब हमारा तेल गर्म हो जाए तब उसमें हम धीरे-धीरे करके अपने paneer को, paneer के जो क्यूब्स हमने काटे थे उसे डाल दें। ध्यान रखिए कि ज़्यादा तेज़ी से नहीं डालिए, नहीं तो वो टूट सकते हैं। paneer के क्यूब को डालने के बाद उसे हल्का रेड होने के लिए छोड़ देना है। इसे धीरे-धीरे पलटना है, एक ही बार पूरा नहीं, जब तक वो नीचे से हल्का पक ना जाए और थोड़ा रेड हो जाए तब इसे आप हल्के हाथ से इसे पलट दें। तो उसको आराम आराम से करना है, ज़्यादा ज़ोर करेंगे नहीं तो हमारे paneer बॉल्स टूट जाएंगे। इसे बिल्कुल धीरे और हल्के हाथ से ही पलटें या इसे चलाएं। आप देख रहे हो paneer हमारे अब हल्के गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब वक्त है इसे निकालने का। तो इसे आप तेल को अच्छे से स्ट्रेन करते हुए निकाल ले, यानी कि तेल छन जाए, नो एक्स्ट्रा तेल उसमें हो। paneer को आप बिल्कुल आराम से और हल्के हाथ से ही निकालें, ठीक है। उसके बाद हम लोग ग्रेवी बनाने के लिए क्या करेंगे, एक कढ़ाई लेंगे, उसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे और फिर हम डालेंगे उसमें चॉप्ड गार्लिक। गार्लिक को गर्म तेल में ही डालें और फिर इसे दो मिनट के लिए पकाएं जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। कि आप देख रहे हो हमारे गार्लिक गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब इसमें डालेंगे डाइज्ड अनियन। डाइज्ड अनियन को डालने के बाद इसे हम हल्के हाथ से चला देंगे। ज़्यादा नहीं पकाने से थोड़ा पकाना है, इसे हल्का क्रिस्पी ही रखना है, बस थोड़ा कलर ट्रांसलूसेंट हो जाए तब तक इसे पकाइए।
ज़्यादा पकाने से क्या होगा, ये प्याज गल जाएँगे और फिर इसका फ्लेवर ख़त्म हो जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हो प्याज हमारे थोड़े ट्रांसलूसेंट हो गए। अब इसमें हम डालेंगे डाइज शिमला मिर्च यानी कि कैप्सिकम। इसे भी ज़्यादा नहीं पकाना है, इसे भी थोड़ा सा क्रिस्पी ही रखना है, क्रंची ही रखना है। डालने के बाद हम इसमें हम डालेंगे चॉप्ड कैरेट्स यानी कि गाजर। ये ऑप्शनल है, आप अपने मन से चाहे जो चाहे वो सब्ज़ी डाल सकते हो। मैंने गाजर इसलिए डाला है क्योंकि मैं चाहता हूँ ये थोड़ा सा सब्ज़ी से भरा परा पूरा रहे और थोड़ा सा वेजीज़ मुझे पसंद है, that's why मैंने इसमें गाजर डाल दिया है। ये ऑप्शनल है, आप डाल सकते हो, आप नहीं भी डाल सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसे आप थोड़ी देर के लिए ही पकाइए, ज़्यादा नहीं पकाइए क्योंकि ये इसका कलर ख़राब हो जाएगा और ये फिर इसकी क्रिस्पीनेस क्रंचीनेस चली जाएगी। चलिए इस स्टेज पे हम ऐड करते हैं शुगर। करने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे ब्लैक पेपर पाउडर यानी कि काली मिर्च की पाउडर। फिर इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक स्वाद अनुसार ऐड कीजिए। इन सब चीज़ों को हम अच्छे तरह से मिला लेंगे ताकि सब चीज़ अच्छे से मिक्स हो जाए एक दूसरे के साथ और फिर फ्लेवर अच्छे से निकल के आएगा। इसे बस थोड़ी देर और पकाना है, ज़्यादा नहीं। अब इसमें हम डालेंगे सॉसेज, क्योंकि chinese चीज़ है बिना सॉस के बनेगा नहीं। सबसे पहले हमने डाला इसमें रेड chilli सॉस, then इसमें मैंने डाला शेजवान सॉस, फिर इसके बाद इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा टोमेटो केचप, ये भी ऑप्शनल है, tomato ketchup just to balance the taste. फिर इन सब सॉसेस को हम इन सब्जियों के साथ अच्छे से मिला लेंगे और फिर धीरे धीरे से हल्के फ्लेम पे पकाएंगे। ऐसे chinese हाई फ्लेम पे पकता है, बट ये सॉस है, मैं उसे थोड़ा सा लो फ्लेम पे या मीडियम फ्लेम पे पकाया था। सॉस को डालने के बाद लास्ट में डाला आएगा सोया सॉस, यानी कि सोया सॉस तो chinese में जाता ही जाता है, तो सोया सॉस आपको डालना ही पड़ेगा। ये इससे टेक्सचर देगा, कलर देगा और ये थोड़ा सा खट्टा फ्लेवर भी देगा। इसे भी अब अपने सब्जियों के साथ अच्छे से मिला देते हैं। कि आप देख रहे हो सॉस को डालने के बाद इसकी कलर कितनी टेम्पटिंग हो गई है। अब इसमें हम ऐड करेंगे चॉप्ड टोमेटोज, ये भी ऑप्शनल है, ये सिर्फ मैंने वेजीज़ के लिए ही इसमें डाला है, मुझे थोड़ा ज़्यादा वेजीज़ पसंद है chinese में, that's why आप डाल सकते हो, नहीं भी डाल सकते हो, बट अच्छा लगता है मुझे टोमेटो का खट्टापन। देख रहे हो कितना अच्छा कलर आ गया है। अब इसमें मिलाते हैं पानी। पानी आप एज रिक्वायरमेंट मिलाइए कि आपको अपनी ग्रेवी कितनी थिक कितनी थिन रखनी है उसके अकॉर्डिंग। ये chinese ग्रेवी ज़्यादा थिन नहीं रहती है, रनी नहीं रहती है, तो आप इसे मीडियम ही रखिए। अब हम बनाते हैं स्लरी। स्लरी एक थिकनिंग एजेंट का काम करता है chinese डिशेस में, जिसमें हम कॉर्नफ्लावर लेंगे और थोड़ा सा उसमें पानी मिलाएंगे और उसका एक पतला पेस्ट बनाएंगे। और फिर इस स्लरी को भी हम अपने paneer chilli की ग्रेवी में ऐड कर देंगे ताकि ये थोड़ा थिक हो जाए। आप देख रहे हो मैंने इसमें स्लरी डाली है। और फिर चलिए अब इसे मिक्स करते हैं अपने ग्रेवी में। इसे अच्छे से मिक्स कीजिए और फिर इसे थोड़ी देर के लिए पकाइए जब तक ये ग्रेवी थिक ना हो जाए। क्या आप देख रहे हो कि ग्रेवी में बॉयल आ चुका है। अब इसमें टाइम आ गया paneer डालने का। हमने जो paneer पहले फ्राई करके रखे थे, अब इसे धीरे धीरे करके इस ग्रेवी में डाल दीजिए। ऐड करने के बाद इसे बिल्कुल हल्के हाथों से चलाना है, ज़्यादा ज़ोर से चलाएंगे तो ये paneer इसी ग्रेवी में ही टूट जाएगी। तो गाइस इस बात का पूरा ध्यान रखिएगा, इसे हल्के हल्के हाथ से इसे ग्रेवी में मिक्स कीजिए ताकि paneer को इस ग्रेवी का पूरा कोट हो जाए, यानी कि इस paneer पूरे इस ग्रेवी में कोटेड हो जाए और अच्छे से मिक्स हो जाए। सब चीज़ों को एक साथ मिक्स करेंगे, ऐसे ज़्यादा नहीं पकाएंगे। जैसा कि आप देख रहे हो हमारे paneer chilli अब बिल्कुल रेडी है। इसे गार्निश करने के लिए हम स्प्रिंग अनियन का यूज़ कर सकते हैं, इसका ग्रीन पार्ट, और या फिर आप चॉप्ड या स्लेटेड ग्रीन चिलीज़ का यूज़ कर सकते हो to give it extra spiciness. जैसा कि आप देख रहे हो ये देखने में कितनी टेस्टी लग रही है और इसे बनाना भी कितना आसान है। और ये हो गया हमारा paneer chilli बनकर तैयार। गाइस, आप एक बार ज़रूर अपने घर पे इसे ट्राई कीजिएगा, ये बहुत आसानी से बन जाएगा। आपने जैसे इसकी रेसिपी देखी है, और प्लीज़ कमेंट बताएं कि कैसा बना। Thanks for watching and also don't forget to hit like and subscribe this channel.